GOOGLE DIALER the end. आप जब भी GOOGLE DIALER से कॉल करते हैं, वहाँ पे जिसका भी आप कॉल रिकॉर्डिंग करते हो वहाँ पे एक साउंड आता है दिस कॉल रिकॉर्डिंग ऑन का। जिस भी बंदे या बंदी से आप कॉल पे बात करते हैं उसका कॉल अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर आप रिकॉर्ड करते हैं, उसको पता चल जाता है आप उसके कॉल को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर रिकॉर्ड कर रहे हैं। वो आपसे कह देती है आप मेरे कॉल को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर रिकॉर्ड क्यों कर रहे हैं। मैं आपको ऐसे दो ऐप के बारे में बताने वाला हूं जिससे आप GOOGLE DIALER से किसी के भी पास कॉल करेंगे, वहां पे कॉल रिकॉर्डिंग होगा, कोई भी साउंड कोई भी अनाउंसमेंट किसी के पास नहीं जाएगा। आप बड़े आसानी से उससे कॉल पे बात कर सकते हैं, उसका कॉल अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर और रिकॉर्ड कर रहे हैं। जो मैं आपको दो ऐप के बारे में बताने वाला हूं वो सिर्फ है GOOGLE DIALER पे ही काम करता है, GOOGLE DIALER से ही कॉल रिकॉर्डिंग पे वो काम करता है। सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन कर दीजिए, जिससे आपको मेरे सभी नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम वीडियो YOUTUBE पर अपलोड करते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम, ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं, मैंने उनका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ, आप जाके वहां से मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहां पे मैं आपको आंसर देता रहूँगा। सबसे पहले आप सभी को जाना है प्ले स्टोर में। आपको प्ले स्टोर में आपको यहाँ पे एक सर्च बॉक्स दिखाई देगा, आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स में आपको सर्च करना है कॉल रिकॉर्डिंग। आपको इस तरह कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे जो फर्स्ट नंबर पे ऐप है उसका नाम है कॉल रिकॉर्डर कैप ACR, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। इस एप्लीकेशन में बहुत सारी सेटिंग है जो आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। यदि आप कोई भी सेटिंग को मिस कर देंगे तो कॉल रिकॉर्डिंग साउंड को आप डिसेबल नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले आपको इंस्टॉल कर लेना है अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको ओपन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको फर्स्ट नंबर पे आपको यहाँ पे नेक्स्ट दिखाई देगा, आप, आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। फिर आपको ग्रांट परमिशन पे क्लिक करना है, फिर आपको अलाउ पे क्लिक करना है, फिर आपको अलाउ पे क्लिक करना है, फिर आपको अलाउ पे क्लिक कर देना है। यानी कि आपको चार बार अलाउ पे क्लिक करना है, फिर आपको इनेबल ऐप कनेक्टर पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा डाउनलोड सर्विस, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद कैप ACR आपको यहाँ पे दी जाएगा, आपको यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करके आपको इसे ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आपसे टाइम पूछेगा, आपको थोड़ी देर तक वेट कर लेना है। उसके बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है। करने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा ऐप टू, आपको यहाँ पे दिखाई देगा add cap to auto start, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक परमिशन और देनी है, तो आपको इस परमिशन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे बॉक्स पर क्लिक करने के बाद आपको बैक पे क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पे इग्नोर पे क्लिक कर देना है। फिर आपको उसके बाद नो थैंक्स पर क्लिक कर देना है। फिर आपको गॉट it पे क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पर फ़ोन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब अब आप सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर सारी सेटिंग हो चुकी है। अब मैं आपको सेकंड कॉल रिकॉर्डिंग ऐप के बारे में बताने वाला हूँ। आपको यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग सर्च कर लेना है। फिर आपको यहाँ पे नीचे जाना है। आपको यहाँ पे थोड़ा सा और नीचे जाना है। आपको यहाँ पे दिखाई देगा I M C Android call record, आपको इस पर क्लिक करना है। इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर आपको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे जैसे मैं सेटिंग बताया आपको सारा सेटिंग अपने हिसाब से कर लेना है। आई होप आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।